आप लोग अपने स्क्रीन के ऊपर चेक कर सकते हो, यहाँ पर जो लोन अमाउंट अप्रूव किया गया है वो किया गया है बीस हज़ार रुपये का, और यहाँ पे टोटल डिस्पर्स भी अमाउंट जो है बीस हज़ार रुपये किया जाएगा बैंक खाते में। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आप लोगों को जो लोन मिलने वाला है वो मिलने वाला है सैलरी बेस पर। देखिए लोन अप्रूव हो चुका है, I to I funding application का नाम है और N B F C R B I register company ये लोन एप्लीकेशन है। मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, अगर यहाँ से आप अप्लाई करते हो तो कुछ प्रोसेसिंग फ़ीस या फिर पाँच सौ कुछ रुपये ये चार्ज करते हैं, आई थिंक मेरे ख्याल से सिविल के लिए। आपको मैनुअली पे करना होगा और पे करने के बाद इसकी कोई गारंटी नहीं है कि मतलब लोन मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि मैं तो सिर्फ आपको सिर्फ एडवाइस ही दे सकता हूँ। क्योंकि देखिए भैया, जहाँ पेमेंट की बात है वहाँ रिस्क आपको लेना है, मैं किसी को पर्सनली रिकमेंड नहीं करता हूँ। अब देखिए बीस हज़ार रुपये का लोन है, टोटल अमाउंट डिस्बर्स भी बीस हज़ार रुपये होंगे। ई एम आई जो रहेगी तीन हज़ार आठ सौ सोलह रुपये की रहेगी और यहाँ पे लिखा भी हुआ है ट्रांसफर इन समरी डेट, और टोटल जो अमाउंट ट्रांसफ़र किया जाएगा वो किया जाएगा सत्रह हज़ार पाँच सौ बाईस रुपये बैंक खाते में जो क्रेडिट किए जाएंगे। रीपेमेंट शेड्यूल भी सेट हो चुका है और यहाँ पर डिसबर्समेंट यहाँ पर इन प्रोसेस में है अभी फ़िलहाल तो। अभी देखिए सबसे बड़ी बात यह है इस एप्लीकेशन को लेकर कि अगर आप सैलरी बेस पे अप्लाई करते हो तो आप लोगों को इनकम प्रूफ देना होता है, जैसे कि bank statement, salary slip, Aadhaar card, PAN card, एक इलेक्ट्रिसिटी बिल, मतलब होम होम वेरिफिकेशन के लिए नहीं होता, लेकिन आप एड्रेस प्रूफ में आप इलेक्ट्रिसिटी बिल लगा सकते हो। नॉर्मली ये खैर और एप्लीकेशन में भी है, हालांकि पेड लोन से सब बेटर है क्योंकि यहाँ पर सारा प्रोसेस ही आपका डिजिटल ही हो जाता है। और सबसे बड़ी बात यह है इस एप्लीकेशन को लेकर कि भाई यहाँ पर जो लोन मिलता है वो मिलता है बीस हज़ार से लेकर दो लाख रुपए तक का। लेकिन कंडीशन यही है कि अगर यहाँ से आपको लोन लेना है तो आपको सिविल चेक करने के लिए पेमेंट करनी होगी और सिविल चेक करने के लिए पाँच सौ कुछ रुपए की आपको पेमेंट करनी होती है, उसके बाद जो है आपको अप्रूवल दिया जाता है। हालांकि काफ़ी लोगों को यहाँ पर दो हज़ार, किसी को दस हज़ार, किसी को पंद्रह हज़ार, किसी को पाँच हज़ार डिफरेंस अमाउंट आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन खास कर सबसे बड़ी बात यह है कि बीस बीस तीस तीस हज़ार रुपये का अप्रूवल आपको ऐसे नहीं दिया जाएगा। इसके लिए आप लोगों को कई सारी मेहनत करनी पड़ सकती है, मतलब कि आपको इनकम प्रूफ देना होगा, बैंक स्टेटमेंट देना होगा, एवरीथिंग, फिर यहाँ पे पेमेंट भी करनी होगी पाँच सौ नब्बे रुपये की। उसके बाद जो है दो से तीन दिन के अंदर अंदर जो लोन है ये आपका पूरा ये अप्रूव किया जाता है। बाय the way मैं एप्लीकेशन दिखा देता हूँ। एप्लीकेशन का नाम है आई टू आई फंडिंग। इसमें दो टाइप के लोन मिलते हैं, एक मिलता है बिजनेस लोन और एक मिलता है पर्सनल लोन। डिपेंड करेगा आपके ऊपर कि आप यहाँ से क्या अप्लाई करना चाहते हो, लेकिन डॉक्यूमेंट बहुत सारे आपको यहाँ पे अपलोड करने पड़ सकते हैं। ये सारे के सारे स्टेप आपको कंप्लीट करने होंगे ऑन पेपर। और मैं आपको बता दूं कि भाई यहाँ पे एलिजिबिलिटी चेक आपकी तभी की जाएगी जब आप सिविल चेक करने के लिए पेमेंट करते हो पाँच सौ निन्यानवे रुपये की। हालांकि आपको समरी देखने को मिल जाती है लाख रुपए का लोन है, लेकिन ऐसा नहीं है, आपको उतना ही मिलेगा जितनी की आप अप्लाई करोगे या जितनी की आपकी सैलरी बेस में लोन होगा, मतलब कि जितनी आपकी सैलरी होगी उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर आपको लोन प्रोवाइड किया जाएगा।